शिक्षक बहाली की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे बिहार के शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ बीजेपी ने संवाद की पहल की और सभी शिक्षक अभ्यर्थी बीजेपी कार्यालय पहुँचे हैं। सातवें चरण शिक्षक बहाली की विज्ञप्ति की मांग पर डटे अभ्यर्थियों के साथ बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल खुद संवाद करेंगे। आज से सभी सीटेट बीटेट अभ्यर्थी अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर भी बैठ रहे हैं। बीजेपी सभागार का जायजा लिया हमारे संवाददाता रजनीश कुमार ने।
सातवें चरण विज्ञप्ति की मांग को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी लगातार गर्दनीबाग में आंदोलन कर रहे हैं और आज से सभी भूख हड़ताल पर बैठेंगे। इस बीच बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने पहल की है और इन लोगों के साथ आज संवाद करेंगे और संवाद के लिए सभी को आमंत्रित किया गया है। इस वक्त बीजेपी के सभागार में देख सकते हैं तमाम जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो सातवें फेज बहाली का इंतजार कर रहे हैं वो इस वक्त पहुंचे हैं और इनके साथ संजय जायसवाल जो है संवाद करेंगे। क्या भरोसा दिया जाएगा इनके साथ, क्या वो आंदोलन में उतरेंगे, क्या साथ देंगे, ये तमाम चीजें देखना जरूरी है। लेकिन इस वक्त देखिए आप जो महिला अभ्यर्थी हैं या फिर पुरुष अभ्यर्थी हैं जो बिहार भर से यहां पहुंची है और आंदोलन के जरिए लगातार सरकार से गुहार कर रही हैं, लेकिन सरकार की तरफ से कोई ठोस आश्वासन नहीं मिल रहा है। यानी नियमावली का बहाना बनाया जा रहा है कि अभी कैबिनेट से मंजूरी मिलनी है या फिर जो भी होना है, बहाली नहीं हो पा रही है। क्या लग रहा है आप लोग यहां पहुंची हैं, क्या बात बातचीत होगी?
सर हम लोग को बीजेपी कार्यालय आए हैं तो इनसे बहुत उम्मीद है कि कुछ तो आश्वासन मिले, कुछ तो हम लोग को वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन आए।
हम्म।
सर हम लोग ऑलमोस्ट साढ़े तीन साल से वेट कर चुके हैं और अब कितना कर सकते हैं सर?
आज से भूख हड़ताल बैठ रही है आप लोग।
जी सर जी सर।
अभी तो संवाद के बाद अब मालूम चलेगा लेकिन हाँ पॉजिटिव लग रहा है कि तीन साल से हम लोग वेट कर रहे हैं सरकार कुछ सुनेगी।
हम्म।
ये चीज़ का लग रहा है पॉजिटिव।
बस उम्मीद है।
हाँ उम्मीद है।
चलिए, उम्मीद पर सभी जो है कायम हैं और जिस तरह से बीजेपी ने अभी पहल की है, हालांकि जब एनडीए की सरकार थी तभी से ये लोग मांग कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे। आज महागठबंधन की सरकार है, बीजेपी ने जरूर इन लोगों को बुलाया है, लेकिन क्या बात होगी कुछ बताइए।
सर आज बीजेपी ने हम लोग को बुलाया है। हम चाहते हैं कि जो है बेरोजगारों के लिए बेरोजगारों के लिए राजनीतिक से ऊपर उठ के बात हो, राजनीतिक से ऊपर उठ के उठ के बात हो बेरोजगारों के लिए। और हमें जो जिस चीज के लिए हम मांग कर रहे हैं पिछले चार साल से, हमारी मांग को माना जाए, हमारा हमें नौकरी दिया जाए, हम पूरी तरह से एलिजिबल हैं।
बिल्कुल, जो अभ्यर्थी हैं साफ कह रहे हैं कि राजनीति से उठकर बात हो, यानी तमाम जो अभ्यर्थी हैं 2019 से ही CTET बीटेट पास करने के बाद शिक्षक बहाली का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन बार बार आंदोलन करने के बाद भी सरकार विज्ञापन जारी नहीं कर रही है। इस बीच अब बीजेपी के साथ संवाद होगा, इंतजार करना जरूरी होगा कि आखिर संवाद के बाद बीजेपी किस तरह से इन लोगों को समर्थन करेगी। कैमरामैन सुबोध के साथ रजनीश कुमार।